तेरा वचन मेरे पाँव के लिए दीपक है और मेरे मार्ग का उजियाला है। तेरा वचन मेरे पाँव के लिए दीपक है।
पहला पाठ, विधि विवरण ग्रंथ, अध्याय आठ, पद संख्या दो से तीन, चौदह से सोलह तक। मूसा ने लोगों से कहा, चालीस वर्ष की मरुभूमि की वह यात्रा याद रखो, जिसके लिए तुम्हारे प्रभु ईश्वर ने तुम लोगों को बाध्य किया था। उसने तुम्हें दीनहीन बनाने के लिए ऐसा किया, तुम्हारी परीक्षा लेने के लिए, तुम्हारे मनोभाव का पता लगाने के लिए। वह जानना चाहता था कि तुम लोग उसकी आज्ञाओं का पालन करोगे या नहीं। उसने तुम्हें दीनहीन बना दिया और तुम्हें भूखा रहने दिया। तब उसने तुम्हें मन्ना खिलाया, जिसे पहले ना तो तुम जानते थे और ना तुम्हारे पूर्वज। वह तुम्हें ये शिक्षा देना चाहता था कि मनुष्य रोटी से ही नहीं जीता है, मनुष्य ईश्वर के मुख से निकलने वाले हर एक शब्द से जीता है। अपने प्रभु ईश्वर को मत भुलाओ। उसने तुम लोगों को मिस्र देश से, दासता के घर से निकाल लिया। उसने इस विशाल भयंकर मरुभूमि में वैशीले सांपों, बिच्छुओं और प्यास के देश में तुम्हारा पथ प्रदर्शन किया। उसने इस जलहीन स्थान में तुम्हारे लिए कठोर चट्टान में से पानी निकाला। उसने तुम लोगों को इस मरुभूमि में मन्ना खिलाया, जिसे तुम्हारे पूर्वज नहीं जानते थे। ये प्रभु की वाणी है।
ईश्वर को धन्यवाद।
भजन अनुवाक्य। जो ये रोटी खाएगा वह सदा ही जीता रहेगा। जो ये रोटी खाएगा वह सदा ही जीता रहेगा। हे यरूशलेम, प्रभु की स्तुति कर। हे सिय्योन, अपने ईश्वर का गुणगान कर। उसने तेरे फाटकों के छड़ सुदृढ़ बना दिए। उसने तेरे यहाँ के बच्चों को आशीर्वाद दिया। अनुवाक्य।
जो ये रोटी खाएगा वह सदा ही जीता रहेगा।
वह तेरे प्रांतों में शांति बनाए रखता और तुझे उत्तम गेहूँ से तृप्त करता है। वह पृथ्वी को अपना आदेश देता है, उसकी वाणी शीघ्र ही फैल जाती है। अनुवाक्य।
जो यह रोटी खाएगा वह सदा ही जीता रहेगा।
वह याकूब को अपना आदेश देता और इस्राएल को अपना विधान तथा नियम बताता है। उसने किसी अन्य राष्ट्र के साथ ऐसा नहीं किया, उसने किसी को अपना नियम नहीं सिखाया। अनुवाक्य।
जो यह रोटी खाएगा वह सदा ही जीता रहेगा।
दूसरा पाठ कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस का पहला पत्र दस अध्याय सोलह से सत्रह। क्या आशीष का वह प्याला जिस पर हम आशीष की प्रार्थना पढ़ते हैं हमें मसीह के रक्त के सहभागी नहीं बनाता? क्या वह रोटी जिसे हम तोड़ते हैं हमें मसीह के शरीर के सहभागी नहीं बनाती? रोटी तो एक ही है, इसलिए अनेक होने पर भी हम एक हैं, क्योंकि हम सब एक ही रोटी के सहभागी हैं। ये प्रभु की वाणी है।
ईश्वर को धन्यवाद।
जय घोष। हालेलुया। अनुवाक्य।
हालेलुया।
प्रभु कहते हैं, स्वर्ग से उतरी हुई रोटी मैं हूँ। यदि कोई वह रोटी खाए तो वह सदा जीवित रहेगा। अनुवाक्य। हालेलुया।
हालेलुया। पवित्र सुसमाचार संत योहन के अनुसार अध्याय छह पद संख्या इक्यावन से अठावन। यीशु ने यहूदियों से कहा, स्वर्ग से उतरी वह जीवन रोटी मैं हूँ। यदि कोई ये रोटी खाए तो वह सदा जीवित रहेगा। जो रोटी मैं दूँगा वह संसार के जीवन के लिए अर्पित मेरा मांस है। यहूदी आपस में ये कहते हुए वाद विवाद कर रहे थे, ये हमें खाने के लिए अपना मांस कैसे दे सकता है? इसलिए यीशु ने उनसे कहा, मैं तुम लोगों से कह देता हूँ, यदि तुम मानव पुत्र का मांस नहीं खाओगे और उसका रक्त नहीं पियोगे तो तुम्हें जीवन प्राप्त नहीं होगा। जो मेरा मांस खाता और मेरा रक्त पीता है उसे अनंत जीवन प्राप्त होता है, और मैं उसे अंतिम दिन पुनर्जीवित कर दूँगा, क्योंकि मेरा मांस सच्चा भोजन है और मेरा रक्त सच्चा पेय। जो मेरा मांस खाता और मेरा रक्त पीता है वह मुझ में निवास करता है और मैं उसमें। जिस तरह जीवंत पिता ने मुझे भेजा है और मुझे पिता से जीवन मिलता है, उसी तरह जो मुझे खाता है उसको मुझसे जीवन मिलेगा।
यही वह रोटी है जो स्वर्ग से उतरी है। यह उस रोटी के सदृश नहीं है जिसे तुम्हारे पूर्वजों ने खाया था, वे तो मर गए, किंतु जो यह रोटी खाएगा वह अनंत काल तक जीवित रहेगा। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। क्रिस्त की जय।